तो इस चैप्टर की शुरुआत येलो स्टोन विलेज से होती है, जहां पर कि प्रिजन के अंदर वो दोनों बंदे एरे की तलाशी लेते हुए कह रहे होते हैं, उसके हाथों को बंधे होने के कारण हम उसे अच्छी तरह से चेक नहीं कर पा रहे हैं। इतना बोलते हुए वो लोग जैसे ही एरी के हाथों को खोलते हैं तो उन लोगों को एक आवाज सुनाई देता है, आखिर तुम कैसे लोग हो। देखते हैं उस मूछ वाले बंदे के सामने एकदम से ही एक भूत आकर उसकी आंखों से आंखों मिलाकर कह रही होती है, क्या तुम उसे बचाने की कोशिश कर रहे हो। उस भूत को इस तरह देख वह बंदा पीछे हटते हुए कहता है, व्हाट द फक, ये क्या है। उस बंदे के इस तरह के रिएक्शन को देख वह बहुत भी कंफ्यूज हो गया होता है और उस बंदे से कहता है, या फिर क्या ऐसा हो सकता है कि तुम उसे चोट पहुंचाने की कोशिश कर रहे हो। जो सुन वह बंदा घबराते हुए अपने स्वॉर्ड को चारों तरफ घुमाने लगता है, पर थोड़ी ही देर बाद वह किसी चीज को देख काफी ही ज्यादा डर गया होता है। वह देखता है कि वह एकदम से ही किसी कलरलेस जगह पर पहुंच गया था जहां पर कि कुछ भी नहीं होता है, बिल्कुल नथिंग। वहीं दूसरी तरफ हम उसके साथ वाले बंदे को भी देखते हैं, उसकी भी ऐसी ही सेम हालत होती है। वो देखता है उसकी ओर काफी सारी आंखें बढ़ रही होती है। वही मूंछों वाला आदमी जब नथिंगनेस में होता है तो उसकी ओर कई सारे हाथ उसे पकड़ने के लिए बाहर निकलने लगते हैं और उसे उसकी ही परछाई के नीचे घसीटने लगते हैं और धीरे धीरे करके वह डार्कनेस में गिरता जा रहा होता है। उसके लाख कोशिश करने के बावजूद भी जिसे कुछ देर बाद ही वह खुद के परछाई में ही पूरी तरह समा जाता है और उसकी बॉडी को भूतों के द्वारा पजेस कर लिया जाता है। उसे इस तरह देख पीछे से वह बंदा कहता है, आखिर यहाँ पर चल क्या रहा है, क्या तुम ठीक हो या फिर तुमको कुछ मिला है। तभी उसे अपने पीछे कुछ महसूस होता है जिसको सुन वह पीछे देखता है। वहीं सेम टाइम पर हम बाहर गार्ड को देख है, उसे उसी समय काफी जोरदार आवाज चिल्लाने की आई होती है जिसको सुन वह उस कमरे में जाते हुए कहता है, आखिर तुम लोग कर क्या रहे हो। इतना बोलते हुए जब वह उस रूम के अंदर जाता है तो वह अपने आगे उन दोनों बंदों को पजेस हालत में देखता है। वहीं उसके पीछे कई सारे भूत होते हैं जिसको देख वह कहता है, अरे बाप रे यह क्या है। पर आगे वह कुछ कर पाता उससे पहले ही वो सारे भूत उस पर टूट पड़ते हैं और केवल उसके चिल्लाने की आवाज उस कमरे से बाहर आती है। इसी के साथ हम सुन पाते हैं उस पूरी जगह से चिल्लाने की आवाज आना शुरू हो गया होता है। इतने सारे चिल्लाने की आवाज को सुन टॉप पर खड़ा होकर पहरा दे रहा एक बंदा कहता है, आखिर यह चिल्लाने की आवाज कैसी थी, साथ ही मौसम आज इतना अच्छा था फिर भी अचानक ही यह इतना खराब क्यों होने लगी है। इतना बोलते हुए जब वह नीचे की ओर देखता है तो उसकी ओर काफी सारे हाथ बढ़ रहे होते हैं जो कि कुछ और नहीं डेड आर्मी होती है, जिनकी नंबरों में गिनती करना बेवकूफी होती क्योंकि वे इतने सारे होते हैं कि उसे गिना नहीं जा सकता था। वह लाखों की सेना में होते हैं। वे सभी तुरंत ही ऊपर की ओर आते हुए एक बंदे को अपने चपेट में ले लेता है। वहीं दूसरा बंदा उन डेड आर्मियों को देख कहता है, यहाँ पर हो क्या रहा है, ये सब है क्या। उतने में ही कुछ डेड आर्मी उस पर भी झपटता है और उसे भी खुद में शामिल कर लेता है। रह जाती है तो बस उसकी चिल्लाहट की आवाज। आगे हम कहीं पर योंग को देखते हैं जो कि अभी भी काफी ही ज्यादा स्पीड में येलो स्टोन विलेज की ओर बढ़ रहा होता है। साथ ही वह सोच रहा होता है, नहीं बस थोड़ा देर और रुक जाओ, क्या मैं लेट तो नहीं हो गया हूँ? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। इतना सोचते हुए वह दोबारा अपने स्पीड को बढ़ाता है और काफी ही ज्यादा रफ्तार में छलांग मारते हुए उस जगह से आगे की ओर बढ़ता है। सेम टाइम पर हम प्रिजन के अंदर उन बंदों को देखते हैं जिन्होंने की एरी और उस वॉइस लीडर को अपने साथ लाया होता है। उन्हीं में से एक बंदा इतनी सारी चिल्लाहट की आवाज को सुन कहता है, अरे यार धिक्कार है, गार्ड्स तुम बाहर कर क्या रहे हो? हम यहाँ आवाज के कारण सो नहीं पा रहे हैं, इसलिए जो भी कर रहे हो वह थोड़ा शांति से करो। ये सब वह चिल्लाते हुए बोल रहा होता है। उसकी इतनी तेज आवाज को सुन टकला कहता है, बेवकूफ, उन सभी से ज्यादा तो तुम चिल्ला रहे हो, जल्दी से सो जाओ और मुझे भी सोने दो। वो बंदा कहता है, ओह सर डाउन, आप जाग गए हैं। तो दूसरा कोई बंदा कहता है, हम भी जाग गए हैं बेवकूफ। वही तीसरा कोई कहता है, तुम्हारी आवाज काफी तेज थी उन चिल्लाहटों से भी। उन सभी की बातों को सुन टकला कहता है, हमारी रिहाई में कुछ दिन अभी भी बाकी है, इसलिए बिना किसी परेशानी को खड़ा किए चुपचाप सो जाओ सभी। जिस पर कि ये बंदा कहता है, ठीक है मैं समझ गया, लेकिन अभी भी उसे वह चिल्लाहट की आवाज काफी परेशान कर रहा होता है, पर फिर भी वह सोने की कोशिश करता है। लेकिन थोड़ी ही देर बाद दरवाजे पर कोई दस्तक देता है, जिसको महसूस कर जब वह उठकर देखता है तो वहाँ पर एक बंदा होता है। उसे देख दूसरे बंदे भी उठते हुए कहते हैं, भगवान के लिए हमें सोने दो। पर दरवाजे पर आया हुआ बंदा कुछ भी नहीं बोलता, वो बस अपनी लाल आंखों के साथ उन सभी की ओर देख रहा होता है। उसे इस तरह अपनी ओर देखता देख वे बंदे भी चौंक गए होते हैं। वहीं दूसरी तरफ टकला इन सब के बावजूद भी सोने की कोशिश कर रहा होता है और अंत में वह भी परेशान होते हुए उठकर कहता है, सीरियसली क्या तुम लोग अपने मुंह को बंद नहीं कर सकते हो? चुपचाप सो जाओ नहीं तो। इतना बोलते हुए जब वह अपने आसपास देखता है तो उसके सभी साथी जमीन पर गिरे हुए होते हैं, जो देख वह टकला कुछ भी नहीं समझ पाता। लेकिन तभी वह सारे बंदे अपने सर को उठाते हुए लाल आंखों के साथ उसकी ओर देखता है। तो टकला कहता है, आखिर तुम कमीनों मुझे इस तरह से कैसे देख सकते हो? पर वे सारे बंदे उसकी बातों पर ना ध्यान देते हुए सीधे उस पर टूट पड़ते हैं और बस रह जाती है उसकी चिल्लाने की आवाज। हम देखते हैं वहाँ के सभी प्रिजन के रूम में बंद कैदी पोजेस्ड हो चुके होते हैं और ज़ॉम्बी की तरह गुड़गुड़ाहट के साथ उस पूरे प्रिजन में चक्कर मार रहे होते हैं। जबकि इधर हैरी को देखते हैं जिसके पास उसकी माँ की भूत उसे प्रोटेक्ट कर रही होती है और बार बार अपनी शब्दों में यानी कि भूतों की भाषा में हैरी को देखते हुए कुछ बोले जा रही होती है, जो कि मैं आप लोगों को नहीं समझा सकता क्योंकि मुझे भूतों की भाषा नहीं आती है। पर इतना बोल सकता हूँ कि वह शायद कह रही होती है, अपनी आंखों को बंद किए प्यारे सपनों को देखो। इसी के साथ चैप्टर यहीं पर खत्म होती है। मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ, और उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो प्लीज जल्दी से कर दीजिए ताकि आप किसी भी तरह के नोटिफिकेशन को मिस ना कर पाए।